हलो फ्रेंट्स आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है यह अबस्टेक्ट अलजबरा का लेक्चन नमबर एट है इससे पहले लेक्चन नमबर सेवन तक हमने अबस्टेक्ट अलजबरा में कुछ सब टरो चैसे कि ग्रुप क्या होता है कि इसकी डेफिनीशन से लिएसे smकंप्रोर्ड इंपॉर्टेक्रों Chutz sub-group क्या होता है इसकी definition sold example and कुछ important properties साथ में नॉर्मल गुरूप क्या होता है नॉर्मल गूप centralizer क्या होता है center क्या होता है group का ये सब कुछ पढ़ चुके हैं इसकी important definition बूट सारी important definition हम lecture number 8 तक 7 तक पढ़ चुके हैं इस वीडियो में हम कुछ important theorems जो कि cyclic group से related होंगी वो पढ़ेंगे साथ ही cyclic group क्या होता है cyclic group की definition क्या होती है कुछ important theorems हम previous वीडियो में जो lecture no.7 था उसमें हमने cyclic group की कुछ important definition and theorems पढ़ी थी तो इसमें हमारे पास first है हमारे पास theorem आज subgroup of a cyclic group is cyclic यहनि कोई भी एक cyclic group है उस condition में उसका subgroup जो होगा वो भी एक cyclic होगा basically हमने cyclic group की definition पढ़े थी cyclic group क्या होता है एक set G जो है वो cyclic group कहलाता है अगर इस set को या इस group को only किसी एक element से generate किया जा सकता है यह जो element है उसकी power की form में पूरे group को लिखा जा सकता है तो हम कहते हैं कि यह group जो है वो cyclic group है हमारे पास यह है इसको हम प्रूब पढ़ते हैं लेट जी बराबर ए जो है इसका generator है एंड एच बराबर एच इसका सब गरूप है तो यह प्रूब करने की ज़रूद नहीं है अब हमने ले लिए let as not equal to e यानि जो है वो यानि जिसमों identity element के अलावा और वी एक element है हमने ले ले लिए जो है वो only identity element नहीं है तो उस condition में हम यहाँ पर एक member इस तरह से मिल जाएगा जो कि g का एक element होगा e के अलावा तो उसको लिए हमने suppose कर लिया कोई एक element जो अपने से पूचिए क्यों g को हम पहले कह रहेते जी जो है वो cyclic group और generator y e है तो g किस form में होगा हमारे पास a2 e की power 3 dot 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 इस तरह से यह चलेगा हमारे पास इस तरह से एक group होगा यह होगा हमारे पास अब हमने ले लिया कि इसमें से चलो यह के अलावा एक और generator है जो एक जो है वो इस तरह से है कि उसमें a m a m square dot dot इस तरह के कुछ element है यह जो है वो least पाबर है जो की m में exist कर रही है तो इस condition में हमारे पास a m belongs to h और हमने claim कर लिया कि उस condition में h बराबर a m जो है वो एक cyclic subgroup है let x belongs to h be any element अब हमने ले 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 कि x जो है वो एक h का element है तो उस condition में हम x को किस फॉर्म में लिख सकते हैं a की power k की फॉर्म में होगा बेसिकली इस जो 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 है उसका रिमेंडर है जो कि 0 से m के बीच में हैं तो इस condition हम यहां से के सकते हैं r बराबर k-mq यहां से बेसिकली हमने r की बेले लिखा लिए तो r को एक साइड में रखा और mq को इदर लेगे तो r बराबर k-mq तो यहां से देखेंगा एकी पावर r बराबर k-mq तो मैंनें Thank you यह हो गया हमारे पास यह हो जाएगा हमारे पास इकी पावर के डॉट sevent की पावर् मैनस never यह होगा हमारे पास है यहां से तो हो गया हमारे पास इसकी पावर के डॉट off my дум messire माम नीएन हमारे पास अप्र अफ्मेन सब्सक्राइब्स यह क्यूंती क्यों म्यूंत की ग disp ist दो जहाँ से हमक nosso किसके सकते हैं कि a कि power or belongs to Preferences funk क्यूं कर रहा है क्योंकि X जो है वो हमारे पास रहे हैं किसका elimen today icallcraft M जो है यहनि कि एक पावर M सै रहाँ मिनश क्यूं यहाँ एक element था बी उसका माइनस कियू जो हमारी पास से wykorऴट मुती थी ज़क एक एलिमेंटो, B, A के एलिमेंटो, A, B inverse belongs to H कर जाया, तो इस condition में H जो होता है, वो सब गृप होता है, तो यहां से हमने यहां से कहले देख, A, R जो बिलोंग सुट कर रहा है, H के लिए, but, but, M is the least positive integer such that, A, M belongs to H, जो M जो है, वो least positive integer है, जिसके लिए कि A, M belongs to H, तो यह कब exist कर सकता है, जब R बराबर 0 हो, तो इस condition में K बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास M, Q, K बराबर M, Q या हम कहे सकते हैं, X बराबर A की पावर K बराबर A की पावर M की पावर Q, यहनि इस form में X को लिखा जा सकता है, तो यह हो गया हमारे पास, कि इसका जेनरेटर जो होगा, वो only A की पावर M ही होगा, तो यह A की पावर M जो है, only X का जेनरेटर होगा, तो यहां से कहे सकते हैं, X जो है, वो साइकलिक है, और जेनरेटर वाई, यह M है, एक रिमार्क है, एक रिजल्ट है, वो देखते हैं, any subgroup of Z plus will therefore be of the type NZ, यान कोई subgroup है, एक group है, Z plus, इस Z group का, इसका subgroup हो, जो NZ की फॉर्म में हो, उससे, जो NZ क्या होता है, set of multiple of N, where N is, यानि integer, greater than or equal to 0, then we write NZ बराबर N, यानि NZ बराबर N से जो है, वो जेनरेट होता है, यह इसके subgroup होते हैं, सारे के सारे, Z plus के subgroup जो होते हैं, NZ, यह subgroup होते हैं, यानि Z plus का एक subgroup हमारे पास, Z plus, 2Z plus 1, 3Z plus 1, सभी जो होते हैं, इसके जेनरेटर होते हैं, अब हमारे पास next theorem है, आज cyclic group पे जाब alien, कोई cyclic group होता है, वो ab alien होता है, यह हमें so करना है, let G बराबर, यह जो है, इसके जेनरेटर है, तो G को हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं, F, X, and Y, V, and two elements, अगर X और Y जो है, वो G के दो element है, तो X को A की power N, और Y को A की power M की form में लिख सकते हैं, क्योंकि यह जेनरेटर है, तो X और Y सारे element G के होंगे, जो A की कुछ power की form में होंगे, तो यह हो गए, A की power N, B की power M, तो यहां से X.Y अगर लिखना चाहिए, तो यह क्या हो गए, A की power N, A की power M, तो यह हो गए, A की power N plus M, यह हो गए, X तो X, Y जो हम लेकर चले थे element, उसको हम लेकर कर दिया Y, X के, तो यहां से हम कह सकते हैं, जी जो है, वो इस condition में Abylin होगा, यह एक important result है, कही बार पूछो जाता है, तो every cyclic group is Abylin, cyclic group Abylin होता है, बट हर Abylin group cyclic नहीं होता है, तो उसके लिए एक हम एक्जामपल देख सकते हैं, on the other hand, Abylin group need not to be cyclic, उसके लिए क्लेन ग्रूप जो है, वो एक ऐसा ग्रूप है, जो कि Abylin होता है, लेकर cyclic नहीं होता है, इसके लिए हम देख सकते हैं, यह जो ग्रूप होता है, होता है, 1001, 100-1-1001-100-1, यह हमारे पास cyclic है, यह जो है, वो Abylin है, लेकिन cyclic नहीं है, इसी तरह से हमारे पास, जी वराबर 1-1 Aota, जो होता है, यह हमारे पास group होता है, लेकिन यह cyclic नहीं होता है, आबेलियन होता है फिर्स यह cyclic group होता है क्योंकि i को अगर देखे तो i i square वरावर minus 1 i q वरावर minus i and i k power 4 वरावर 1 तो basically यह group जो होता है यह group जो होता है यह हमारे पास cyclic होता है and आबेलियन होता है तो second example अगर हम देखना चाहें तो यह होता है हमारे पास 1 minus 1 i minus i j minus j k minus k यह group होता है जहाँ पर i square वरावर j square वरावर k square वरावर minus 1 यह हर element अपना ही inverse है और i dot j वरावर यह फिर्स आबेलियन ग्रूप नहीं होता है क्योंकि इसमें हम i dot j minus j dot i लेते हैं equal to k तो यह group भी abelion नहीं होता है it is not abelion तो यहाँ से हमारे पास यह एक example है जहाँ पर यह group जो है वो abelion है बट cyclic नहीं है तो यह पर कुछ में result पता चले हैं कि यह group अगर हमारे पास आए तो यह group जो होता है हमारे पास not cyclic not abelion तो abelion नहीं होता है तो उससों cyclic check करते ही नहीं है तो हमारे पास cyclic check करने के लिए हम यह भी तरीका है हमारे पास कोई group को हमें cyclic check करना है तो पहले हम उससों check कर लेते हैं कि वो abelion है या नहीं अगर वो abelion ही नहीं है तो हम कहते हैं कि यह cyclic होगा ही नहीं अगर वो cycle एक है तो हम किसकते हैं कि वो abelion है उसके बाद हमारे पास next है if g is a finite group तो अगर हमारे पास if g is a finite group then the order of any element of g divide order of g अगर g जो है वो finite group है then order of any element किसी भी element का order जो होगा वो divide करेगा order of g को तो इसको हम प्रूब करते हैं let a belongs to g be an element a belongs to g जो हो एक element है let h बराबर a की पावर n n belongs to z यह एक subgroup है तो इस condition में then h is a cyclic group of g generated by a तो इस condition में यह जो होगा हमारे पास a की पावर n जो होगा h जो होगा वो cyclic group हो generated by a h इसको प्रूब कर सकते हैं suppose x y belongs to h then x बराबर x को क्या लिख सकते हैं a की पावर n y को लिख सकते हैं a की पावर n x y inverse क्या होगा है a की पावर n dot a की पावर minus m यह होगा है a की पावर n minus m अब n minus m क्या होता है n minus m जो होता है integer होता है तो integer या जड होता है तो a की पावर n minus m जो है वह belongs to h कर रहा है तो इस condition में यह जो है वह ग्रूप है then by language theorem लेंगराज थ्योर्म क्या कहती है order of h को सब ग्रूप का order जो होता है वह order of g को divided कर रहा है बट अगर हम देखें जो यह क्या कह रहा है है जो है वह cyclic group है यहाँ इस थ्योर्म में थोड़ इस यहां से हमारे पास हो गए और यहां से हमारे पास हो गए है और यह एकी पावर ओर्डर ऑफ जी शेख में वह होता है फों दा फोरन यहां से जाहुप्यत्य जन्ट आटेशाइट की सघ्ञान है और फरीन जन्ट identity element is of finite group, the group z plus of integer is an example of a group in which each known identity element is of finite group, जाने इसका each known identity element जो होगा, वो एक finite group बनाएगा, फ्रेम समाद पास next problem है, so that a group of even order has an element of order two, and the number of element of order two is odd, याने कोई group है, even order का, उसके पास n element उसके पास एक element कम से कम order two का होगा, एक element order two का होगा, and the number of elements of order two, order two के number of elements से गरे देखेंगे, तो वो odd numbers में होंगे, यह हमें प्रूव करना है, तो इसके लिए let order of g बराबर even, हम लिए सपोज कर लिया, कि order of g जो है, वो even है, let h बराबर x बिलोंग to g, जहां पर x square बराबर e है, तो h जो है, एससा set ले लिए जहां पर x के element, जहां पर उनका order जो है, वो two है, तो वो होगा हमारे पास h है, और k जो set है, वो है, x belongs to g, जहां पर x square not equal to e है, यानि जहां पर उनका order, x के element का order जो है, वो e नहीं है, तब उस condition में हमारे पास g जो है, वो क्या है, h intersection के, h intersection, g के हमने दो part बनाए, जिन में से h जो है, वो एक ऐसा set है, जिसके हर element का order जो है, वो two है, और k एक ऐसा set है, जिसके किसी भी element का order जो है, वो two नहीं है, जिन उस condition में हमने, यह हमारे पास, g जो होगा, h union के हो गया, now let x belongs to k, अब हमने सपोज किया जो है, जो आई गया है, तो उस condition में x inverse वरावर, x नहीं हो सकता, तो यह हो गया, number of element in k is even तो यहां से हो गया, हमारे पास number of element of k is even difference even क्यों है, सपोज कि हमारे पास g में, k में इस तरह के element है x square जिनके जो degree है, वो 2 नहीं है तो हमारे पास जो x की degree होगी, वो ही x inverse की degree होगी जो x की degree होगी, वो ही x inverse की degree होगी यानि कि अगर सपोज इसकी 2 degree है, तो 3 degree है, तो इसकी भी 3 degree होगी इसकी 4 degree है, तो इसकी भी 4 degree होगी तो ऐसे element जिनकी degree 2 नहीं है, वो even होगे तो यहां से यह होगा है, हमारे पास, तो यहां से जब यह even होगा है किये कर तो यहां से number of element in h will also be even क्योंकि number of element में क्या यह हमारे पास even है इन में से even में से even minus कर देंगे तो even आएगा अब फ्रेंस जो अब h की बात करते हैं तो h में हमारे पास e element है क्योंकि e square बराबर e होता है then there exists some x belongs to such that x not equal to e तो x कोई element exist कर रहा है कि x not equal to e है i.e. x not equal to e then x belongs to h order of x बराबर 2 तो इससे कह सकते हैं g has an element of order 2 तो इस condition में हमारे पास एक ऐस element भी मिल जाएगा जिसका order जो होगा वो 2 होगा basically अगर हम देखें तो यह जो कि even order का है even order का है तो हमारे पास suppose इसका 10 order है suppose इसका hg का order जो है वो 10 है तो इस condition में a की पावर 5 जो एक element होगा उसको a की पावर 5 एंड एक पावर minus 5 बराबर 10 होगा तो इस condition में a की पावर 5 का order जो क्या होगा वो होगा 2 तो इस condition में हमारे पास g has an element of order 2 यानि एक तो e square जो है वो तो एक element है इसके अलाबा भी एक element है then for every every element of order 2 is in h order 2 का हर element जो है h में लिया है as e belongs to h अब और e belongs to be h कर रहा है तो order of h बराबर e1 then the number of element of order 2 is odd क्यों क्योंकि e जो है वो तो एक identity element है identity element का order हो तो one होता है तो वहां से हो गया हमारे पास यह सपोज कि यह हमारे पास इसमें टी नंबर थे टूटी नंबर थे तो उसमें से 1-1 कर देना पड़ेगा हमें e को तो यह 2-1 यानि कि e1-1 तो यह odd नंबर आ गया यानि नंबर element of order 2 इना group g हमेशा odd रहेंगे अब friends next है हमारे पास let g be a finite group whose order is not divisible by 3 suppose a b q जहां पर suppose करने condition follow करें a b की power q बराबर a q dot b q for all a b belongs to g then so that g is abelion तो इसको प्रूब करते हैं let a b belongs to g be any element यह दो element है then उस condition में a b की power q बराबर क्या है a q dot b q जो की given condition है तो इसको क्या लिख सकते हैं a b dot a b dot a b b बराबर a q dot b q अब हमने cancellation law लगाए तो इदर से a कट जाएगा इदर से b कट जाएगा तो यह हो जाए b a dot b a बराबर a square b square यह हो गया हमारे पास तो यहां से हम कह सकते हैं b a square बराबर क्या हो गया है a square b square और इसको हमने equation number one दे लिया अब चुकि b और a element इसके हैं तो b a का q बराबर क्या लिख सकते हैं b q a q तो इसको लिख सकते हैं b a dot b a square बराबर b q dot a q अब यह हो गए b a अब b a का square बराबर क्या है a square dot b square तो यहां से हमने b a dot a square b square बराबर क्या था b q dot a q फिर से हमने cancellation law लगा तो इदर से हमारे पास b कट जाएगा तो यह हो गए a q b square ब अब हमने consider कर लिया कि यह दो element है यानि कि जी जो है वो एक group है finite group तो उसमें से हमारे पास अगर A और B दो element होगे जी के तो उस condition में A inverse B element होगा inverse property से B inverse B element होगा और dot B inverse closer property से element होगा तो B की पार minus 2 भी एक element होगा तो एक element हमने ले लिए A inverse B की पार minus 2 second element ले लिए A B square तो यह हमारे पास element है हमारे पास closer property से belongs to G कर रहे हैं तो फिर से हमने अब इसको associated property लो लगा सकते हैं कि A B C D यह इस तरह से multiply है यह कोई स्टक में तो A का पहले कर लो कोई effect नहीं करेगा तो यह हो गया हमारे पास A inverse का Q और यह हो गया B की पार minus 2 A B square का Q यह हो गया तो यह हो गया B square B की पार minus 2 यह भी E हो जाएगा तो यह E dot A आएगा यहाँ पर भी E dot A आएगा तो वो तो A हो जाएगा तो यहाँ पर A आ जाएगा बचके यहाँ आ जाएगो और A आ जाएगो तो यह हो गया हमारे पास A की 확ost the power minus 2, A Q B square ये हो गए हमारे पास B की 확ost the power minus 2, A Q B square But A Q B square ब्राबर क्या है? A Q B square ब्राबर क्या है? B square A Q तो यहाँ से A की power minus 3 ब्राबर क्या गया? B की power minus 2, B square A Q यानि A Q B square की जगे हमने बेलपुट क्रिगे तो फिर ये भी E हो जाएगा तो यह हो गैए हमारे पास, यह यहाँ से हो गैए हमारे तो आपास order of A inverse B ए यहाँ से हो गता है, यह उसका order क्या हो सकता है, यह 一 इसका order क्या हो क्या हो ओर जी धा फाइनट गरूप बूज और इस नोठ डिविजबल वाइथ तो यहां पर यह है इसका ओडर जो होए वन है या ध्री है बाट किसी भी है ग्रूप का कोई और जो होता है वह मिसा ग्रूप के और रा़ करता है तो इस condition में 3 को भी डिवैड करना चाहिए लेकिन हमार पास दिया हुआ है कि 3 जो है वो डिवैड नहीं कर रहा तो इससे हमार पास हो गए order of a inverse b कि पावर minus 2 ab square का जो order है वो 1 है यह 1 है तो यहांसे हम कह सकते हैं कि a कि पावर minus 1 बीक पावर minus 2 ab square बन यानि ab square दोनों तरह हमने पहले ए का multiply किया उसके बाद b कवार minus 2 का multiply किया तो ab square बरावर b square a यह होगा equation number 3 अब from equation first क्या कह रहे थे हमारे पास ba square बरावर क्या कह रहे थे equation first वो कह थे ba square a square dot b square तो यहांसे हम ba square बरावर a square dot b square बट इसको हम associative properties क्या लिख सकते है यह dot ab square अब ab square बरावर क्या है ab square बरावर b square a है तो यह हो गया हमारे पास b square a कर लिया तो a dot b square a अब यह हमारे पास यह क्या बी ए तो b a dot b a बरावर a b square a तो cancellation low लगाने start के हमने इधर से तो a से a कट जाएगा उसके पाद हमारे पास बचाब b a b बरावर a b b तो b square को b dot b लिख सकते हैं तो b से b कट जाएगा यह हो गया बी ए बरावर a b तो यहां से हो गया हमारे पास जो की abilion group की property वो सो कर रहा है कि अगर a और b दो element है तो उनके लिए a b बरावर b आ जाता है तो वो abilion group होता है तो यहां से हो गया हमारे पास g जो है वो एक abilion group है उसके बाद next theorem है हमारे पास converse of Lagrange theorem hold in finite cyclic group कोई finite cyclic group है उसमें Lagrange theorem का converse hold करता है Lagrange theorem क्या थी if g is a finite group and h is a subgroup of g then order of h divide g यानि g जो है finite group है और h उसका एक subgroup है then order of h जो है वो divide करेगा g का और इसका converse क्या है friends इसका converse है कि g एक finite group है और एक कोई element है m जो की divide कर रहा है order of g को तो इस condition में m जो होगा उसका एक उस order का एक subgroup हमें exist करेगा यह इसका converse और यह कहीं बार पूछा जाता है तो इसके लिए let g बराबर a be a finite cyclic group of order n हमने ले लिए g बराबर जो है एक generated cyclic group है then उस condition में order of g बराबर order of a बराबर n क्योंकि order of g जो है a जो है जो है वो डिवाइड कर रहा है अब करना है यहां पर एक subgroup है जो जिसका order जो है वो m है since अब क्योंकि m जो है वो डिवाइड कर रहा है n को दियर एक नंबर के जो है इस तरह करेगा कि n को क्या लिख सकते है m.k अब यह इसको लिख सकते है तो यहां से let h be a cyclic group generated by ak अब ने ले लिया कि h जो है वो एक cyclic group है generated by ak है then h is a subgroup of g and order of h बराबर order of ak क्योंकि a की power k जो है वो automatically इसको cyclic group है तो cyclic group में a की power k जो element होगा क्योंकि यह divide कर रहा है तो हमने पहले ही पढ़ा a की power k a की power 2k dot dot a की power mk तक के सारे elements जो होंगे एक cyclic group बनाएंगे तो यह cyclic group बनाएंगे तो यहां से हम कह सकते हैं कि यह इसका cyclic group है जो की generated by k है तो उस condition में s जो होगा वह सब group है हमारे पास और order of h बराबर क्या होगा order of a की power k और order of a की power k क्या है हमारे पास जो की m है क्योंकि order of a की power k की power अगर हम m करेंगे तो वह वह आ जाएगा हमारे पास e we show that order of a की power k बराबर m तो a की power k की power m यानि a की power n बराबर e जो कि a की power k m बराबर n कोई तो लिखाता हमने k m तो यह हो गए हमारे पास तो order of a बराबर n अब suppose that order of a की power k बराबर t कोई एक ऐसा element है t जो कि m से छोटा element है तो उस condition में हमारे पास a की power k t बराबर e है तो उस condition में order of a divided order of k t यानि n डिवाइड करेगा k dot t को अब n को क्या लिख सकते हैं यह n को लिख सकते हैं k dot m डिवाइड k dot t तो k से k कट जाएगा तो यानि m जो है वो डिवाइड करेगा t को दस यहां से कह सकते हैं order of a की power k बराबर जो है वो है m जो कि हमें प्रूफ करना था फ्रेंट्स इस वीडियो में इतना ही next वीडियो में हम कुछ और solve example लेंगे जो की cyclic group से related ही होंगे थैंक यू फ्रेंट्स